गुड मॉर्निंग, सुप्रभात साथियों, आप सभी का Crack Exam Online के यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम पॉलिटी से संबंधित क्वेश्चन करने वाले हैं जो कि आपके आगामी एग्जाम में बहुत महत्वपूर्ण योगदान देने वाले हैं। जिन साथियों का '2nd Grade का एग्जाम है उनके लिए महत्वपूर्ण रहेगा। जो साथी किसी भी एग्जाम की अगर तैयारी कर रहा है और जिनके सिलेबस में पॉलिटी लिखा हुआ है ना, ये वीडियो उनके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहने वाला है। Indian Polity से संबंधित क्वेश्चन रहेंगे। अगर आप इंडिया में किसी अगर अदर स्टेट की भी तैयारी कर रहे हो ना, तो भी ये वीडियो आपके लिए महत्वपूर्ण रहेगा, क्योंकि इसमें पॉलिटी के क्वेश्चन है तो वो सभी एग्जाम में एक जैसे ही आते हैं। वहाँ पर कुछ ऐसा फर्क नहीं पड़ता है कि ये राजस्थान का है तो उसमें चेंज हो, उसमें सिर्फ राजस्थान के सापेक्ष जो पॉलिटी आएगी वो चेंज होगी। साथियों, भारत के उपराष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? इसके लिए हमारा राइट आंसर रहेगा, अगर भारत का उपराष्ट्रपति बनना है ना तो उसके लिए न्यूनतम आयु होती है 35 वर्ष। कितनी होती है? 35 वर्ष न्यूनतम आयु होनी चाहिए साथियों। और ये किस में है? अनुच्छेद नंबर छियासठ तीन बी के अंदर, छियासठ तीन बी के अंदर ये बात लिखी हुई है कि 35 वर्ष न्यूनतम आयु होनी चाहिए भारत का उपराष्ट्रपति बनने के लिए। नेक्स्ट पे चलते हैं। एक व्यक्ति को सार्वजनिक कार्य, कार्यालय के स्वामित्व जिसका उसे अधिकार नहीं है को रोकने के लिए उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय निम्न में से किस रीट को जारी करते हैं? एक कोई व्यक्ति है, उसको सार्वजनिक कार्यालय के स्वामित्व जिसका उसे अधिकार नहीं है को रोकने के लिए उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय यानी हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट द्वारा कौन सी रीट जारी की जाती है? ये जारी की जाती है अधिकार परीक्षा की। डी नंबर ऑप्शन इसके लिए राइट हो जाएगा, अधिकार परीक्षा की रीट जारी की जाती है। साथियों, आज का वीडियो आपको कैसा लगता है कमेंट कर कर जरूर बताएं। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। जो साथी चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। नीति आयोग का गठन निम्नलिखित में से किस संगठन के आधार पर किया गया है? नीति आयोग का जो गठन किया गया है किस संगठन के आधार पर किया गया है साथियों? योजना आयोग के। ए नंबर ऑप्शन यहाँ पर राइट हो जाएगा। नीति आयोग का जो गठन है ना वो योजना आयोग के स्थान पर किया गया है साथियों। नीति आयोग आप क्या ध्यान रखो, नीति आयोग का एक तो नाम ध्यान रखो, national institute of transforming installation. NITI Aayog का क्या हो जाएगा? National institute of transforming installation इसके लिए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं। भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकारों का वर्णन किया गया है? बात यहाँ पर मौलिक अधिकारों की की जा रही है, कर्तव्यों की नहीं है, ये भी ध्यान रखना है। ये पॉइंट्स हमको ध्यान देने हैं। अभी अधिकारों का पूछ रहा है तो अधिकारों का वर्णन किया गया है। कितने अधिकारों का वर्णन किया गया है साथियों? 6 अधिकारों का वर्णन किया गया है। 6 अधिकारों का वर्णन किया गया है। मौलिक अधिकार जो 6 अधिकारों का वर्णन किया गया है। आपका कार्य ये रहेगा, 6 मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं कमेंट बॉक्स में टाइप करो। आप टाइप करना चाहती हो, अगर आप टाइप नहीं करना चाहते हैं तो एक कॉपी पेन लीजिए, उस पर नोट डाउन कर दीजिए भी 6 अधिकार ये हैं। लिखने से चीज़ें याद हो जाती है। तो मैं आपसे कहना चाहूँगा कमेंट बॉक्स में टाइप करो, अच्छी बात है, नहीं करो तो आप एक नोटबुक में लेकर वहाँ नोट डाउन एक बार लिखने का प्रयास करें। छः जो अधिकार है मौलिक अधिकार के आपको याद आ रही हैं, प्रयास करें लिखने का। नेक्स्ट पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद को आपातकाल के लिए के समय भी निलंबित नहीं किया जा सकता है? यानी आपको बताना है कि कौन सा अनुच्छेद ऐसा है जो इमरजेंसी के टाइम भी निलंबित नहीं किया जा सकता है। अनुच्छेद 20 और 21, अनुच्छेद 20 और 21 जो है आपातकाल के समय भी इनको साथियों निलंबित नहीं किया जा सकता है। और साथियों ये जो किया गया ना अनुच्छेद 20 और 21 के अंदर, ये चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत किया गया था। चौवालीसवें संविधान संशोधन के तहत ये किया गया था कि 20 और 21 को आपातकाल के समय भी निलंबित नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट पे चलते हैं। किस वर्ष भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी सीपीआईएम की स्थापना हुई थी? कम्युनिस्ट पार्टी की पूछना चाहता है, इसके लिए राइट रहेगा 1964 के अंदर। कब हुई साथियों? 1964 के अंदर हुई है। भारतीय संविधान का कौन सा मौलिक अधिकार तस्करी, जबरन मजदूरी और 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों के काम करने का प्रावधान को क्या प्रतिबंधित करती है साथियों? भारत का संविधान का बताना है कौन सा मौलिक अधिकार है तस्करी, जबरन मजदूरी और 14 वर्ष से कम आयु के बच्चों के काम करने का करने को प्रतिबंधित करती है साथियों। इसके लिए क्या राइट हो जाएगा हमारा? सी नंबर, शोषण के विरुद्ध अधिकार है। सी नंबर शोषण के विरुद्ध अधिकार से ये हो जाएगा साथियों, शोषण के विरुद्ध अधिकार इसके लिए राइट रहेगा। अब मैं आपको यहाँ पर छः वो मौलिक अधिकार बता देता हूँ कि कौन कौन से हैं। एक नंबर पर आप ध्यान रखना, हमको समानता का अधिकार है, कौन सा है? समानता का अधिकार हो जाएगा। दो नंबर पर आप ध्यान रखोगे स्वतंत्रता का अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार हो जाएगा। शोषण के विरुद्ध हमने अभी हमने पढ़ लिया शोषण के विरुद्ध वाला, मैं यहाँ पर इसको भी लिख देता हूँ, शोषण के विरुद्ध हो गया। चार नंबर पर साथियों आप ध्यान रखोगे धर्म की स्वतंत्रता का हमको अधिकार है, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार है। पाँच नंबर पे हम ध्यान रखेंगे जो सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार हमको दिए गए हैं, संवैधानिक उपचारों का अधिकार हमको दिया गया है, तो ये तो सांस्कृतिक वाले हो जाएगा, एक तो सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार हो जाएंगे। और छः नंबर पे आप ध्यान रखोगे संवैधानिक उपचारों का अधिकार, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। छह अधिकार कौन कौन से हो गए? समानता का अधिकार है, स्वतंत्रता का अधिकार हमको है, शोषण के विरुद्ध हमको अधिकार है, धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार हमको दिया गया है, सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार हमको दिए गए हैं, संवैधानिक उपचारों का अधिकार हमको दिया गया है। ये छह अधिकार ध्यान रखना साथियों, इसके मतलब ये जो टॉपिक है उनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी का गठन किस वर्ष में हुआ था? किस वर्ष में होता है साथियों? इसका लिए राइट रहेगा 1999 के अंदर। कब होता है? 1999 के अंदर होता है। ये क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में पूछे गए हैं, ये प्रीवियस ईयर बेस्ड क्वेश्चन है, आपके आगामी एग्जाम में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान देने वाले हैं। और इतने हम जो 30 क्वेश्चन करने वाले हैं उनमें आपके टॉपिक कवर हो जाएंगे साथियों, और जो आपका रिवीजन भी अच्छा हो जाएगा। और क्या आप एक चीज़ और हमें कमेंट करके बताएं, इसके लिए हम आपको जैसे ज़्यादा एक मैराथन वीडियो भी लेकर आ सकते हैं अगर आपका अच्छा रिस्पॉन्स रहता है तो।
भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार के अंतर्गत प्रत्येक व्यक्ति को अपनी पसंद के धर्म का अभ्यास, प्रचार और प्रसार करने का अधिकार है? भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार के अंतर्गत प्रत्येक व्यक्ति को अपनी पसंद के धर्म का अभ्यास, प्रचार और प्रसार करने का अधिकार है? इसका आंसर अब तो आप भी दे सकते हो, हमने छह अधिकार अभी डिस्कस किए थे। तो धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार जो हमको मिला है उसके तहत हम धर्म का अभ्यास कर सकते हैं, प्रचार कर सकते हैं, प्रसार कर सकते हैं। इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में भी आते हैं। भारत के उपराष्ट्रपति पर अपने सॉरी भारत के राष्ट्रपति पर उनके कार्यकाल के दौरान अभियोग लगाने के लिए किसकी सिफारिश आवश्यक है? भारत के जो राष्ट्रपति होते हैं उनके कार्यकाल के दौरान उन पर अभियोग लगाने के लिए किसकी सिफारिश की आवश्यकता होती है? तो संसद के दोनों सदनों की, संसद के दोनों सदनों की होती है साथियों, संसद के दोनों सदनों की होती है। और ये जो अभियोग आता है ना वो अनुच्छेद पैंसठ दो के अनुसार आता है, पैंसठ दो के अनुसार लाया जाता है साथियों, पैंसठ दो के अनुसार ये आप ध्यान रखना। भारतीय संविधान में कितने प्रकार के आज्ञापत्र परमादेश है? भारतीय संविधान के अंदर कितने प्रकार के आज्ञापत्र और परमादेश है साथियों? पांच प्रकार के। कितने प्रकार के हैं भारतीय संविधान में? पांच प्रकार के आज्ञापत्र परमादेश है साथियों। यानी परमादेश ये क्या हो गया, आज्ञापत्र बोलो आप रिट कह सकते हो ना, रिट जारी किया जाती है। तो पांच प्रकार की रिट जारी होती है, कौन कौन सी? हेबियस, एक बार वीडियो को पॉज कर बोलने का प्रयास जरूर करें। हेबियस कॉर्पस की परमादेश, परमादेश हो गया, निषेधा, निषेधाज्ञा हो गया, उत्प्रेषण लेखक हो गया, अधिकार परीक्षा की होगी। ये एक अधिकार परीक्षा वाली ध्यान रखना बहुत बार एग्जाम में आती है, अधिकार परीक्षा वाली ध्यान रखना बहुत बार एग्जाम में आती है साथियों। नेक्स्ट पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में समाहित नहीं है? राज्य के नीति निर्देशक तत्वों में समाहित कौन नहीं होता है साथियों? इसके लिए राइट हो जाएगा सूचना का अधिकार इसके अंतर्गत नहीं आता है, सूचना का अधिकार इसमें नहीं आता है साथियों। नेक्स्ट पे चलते हैं। भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है? कितने मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है? ऐसा क्वेश्चन आता है। अभी हमने डिस्कस किया है, मौलिक अधिकारों की बात की जा रही है तो मौलिक अधिकार कितने हो जाएंगे साथियों? ग्यारह। मौलिक अधिकार कितने हो जाएंगे? ग्यारह हो जाएंगे यहाँ पर। नेक्स्ट पे चलते हैं। भारतीय संविधान का भाग चार निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? भारतीय संविधान का भाग चार निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? ये किससे संबंधित है साथियों? राज्य के नीति निदेशक तत्वों से। राज्य के नीति निदेशक तत्वों से भारतीय संविधान का भाग चार संबंधित है। ये जो भाग है ना वो आप जरूर पढ़कर एग्जाम में जाएं, वहां से क्वेश्चन भी बनता है कि कौन से भाग में क्या क्या चीज़ें आती है, वो भी आपको ध्यान होनी चाहिए। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया किस देश से ली गई है? भारतीय संविधान के अंदर पूछना चाहता है राष्ट्रपति के जो चुनाव की प्रक्रिया है ना वो किस देश से ली गई है? वो ली गई है साथियों आयरलैंड से। हमारे जो यहाँ पर राष्ट्रपति के चुनाव होते हैं ना, ये राष्ट्रपति के चुनाव होने की जो प्रक्रिया है वो हमने आयरलैंड से ली है। कहाँ से ली है हमने? आयरलैंड से ली है साथियों। नेक्स्ट पे चलते हैं। शब्द अधिकार परीक्षा का शाब्दिक अर्थ क्या है?
शब्द दे रखा है अधिकार प्रेक्षा, जो अभी हमने रीट पढ़ी थी, का शाब्दिक अर्थ हमसे पूछना चाहता है। इसका शाब्दिक अर्थ होता है किसी प्राधिकार अथवा अधिकार से, किसी प्राधिकार यानी अधिकार से होता है। सी नंबर ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा साथियों। नेक्स्ट पे चलते हैं। भारत के राष्ट्रपति की शपथ कौन दिलाता है? जो भारत के राष्ट्रपति होते हैं उनको शपथ कौन दिलवाता है? इसके लिए राइट रहेंगे भारत के मुख्य न्यायाधीश। भारत के मुख्य न्यायाधीश जो होते हैं, भारत के, भारत के मतलब हमारे जो सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश है ना, वो यहाँ पर आप वो जो भारत के राष्ट्रपति होंगे उनको शपथ दिलाएंगे भारत के मुख्य न्यायाधीश। नेक्स्ट पे चलते हैं साथियों। निम्नलिखित में से किसने संप्रभुता के अद्वैतवाद का सिद्धांत दिया है? संप्रभुता के अद्वैतवाद का सिद्धांत किसने दिया है साथियों? ऑस्टिन। ऑस्टिन ने यह दिया है। ए नंबर ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर राइट हो जाएगा। आज के क्वेश्चन आपको कैसे लगे हमें कमेंट कर कर बताएं। आप कमेंट करते हो उससे हम मोटिवेट होते हैं और एक बेहतर वीडियो बनाने का प्रयास करते हैं। तो कमेंट कर कर साथियों ज़रूर बताएं। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर से इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। निम्नलिखित में से कौन भारतीय संसद के निर्वाचक संघ के सदस्य हैं? हाँ साथियों, अभी थोड़ा सा ना मैं बिजी शेड्यूल चल रहा है, उस वजह से कभी वीडियो थोड़ा लेट हो जाता है, लेकिन आगे से प्रयास करेंगे कि आपको वीडियो आठ बजे सुबह मिल जाया करे। हम कोशिश पूरी करेंगे कि आपको जो हमारा वीडियो है डेली आठ बजे मिल जाए, हम पूरा प्रयास करेंगे साथियों। निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय संसद के निर्वाचक संघ के सदस्य है साथियों? इसमें हमसे है पूछना चाहता है, तो आप ध्यान रखना राष्ट्रपति, राज्यों की परिषद राज्यसभा हो गई और लोकसभा। राष्ट्रपति, राज्यों की परिषद राज्यसभा और लोकसभा, ये सभी हो जाते हैं। डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा साथियों। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन भारत के राज्यों का कार्यकारी प्रमुख होता है? भारत में राज्यों का कार्यकारी प्रमुख कौन होता है साथियों? राष्ट्रपति। कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। बी ऑप्शन बिल्कुल राइट हो जाएगा। निम्नलिखित में से भारतीय रक्षा बलों की सर्वोच्च कमान किसके पास होती है? भारतीय रक्षा बलों की ये पूछना चाहते हैं तो सर्वोच्च कमान कहाँ पर होती है साथियों? पहले अभी भी भारत के राष्ट्रपति के पास होती है, अभी भी भारत के राष्ट्रपति के सर्वोच्च कमान तो भारत के राष्ट्रपति की है, लेकिन हमने अब एक पद अलग सृजित कर दिया है उसके लिए, वो आपको कमेंट कर कर बताना है। कौन सा पद हमने अब नया बनाया है वो पद आपको यहाँ पर बताना है साथियों। कमेंट कर कर आप कमेंट बॉक्स में उसे टाइप करें। नेक्स्ट है, दल बदल दल बदल विरोधी भारतीय कानून संविधान की किस अनुसूची में दिया गया है? दल बदल विरोधी कानून दिया गया है भारतीय संविधान की किस अनुसूची के अंदर दिया गया है? ये दसवीं अनुसूची के अंदर दल बदल, दल बदल दस बहाने करके ले गया दिल, तो दस दस में क्या ध्यान रखेंगे? दल बदल हो जाएगा। न्यायपालिका का कार्य है, न्यायपालिका का कार्य क्या ध्यान रखोगे? न्यायपालिका का कार्य आपको ये ध्यान रखना है कि जो न्यायपालिका होती है वो कानून को लागू करवाती है, कानून की व्याख्या करना न्यायपालिका का काम ये होता है। ए और बी जो यानी न्यायपालिका का कार्य क्या हो गया, कोर्ट का काम क्या है कि कानून को लागू करना है, कानून की व्याख्या करना है, क्या कानून इसके अंदर क्या तहत आएगा।
सी नंबर ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट पे चलते हैं साथियों, भारत के किसी राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति करते हैं राष्ट्रपति। राज्य में जो राज्यपाल होते हैं, जैसे हमारे राजस्थान में भी राज्यपाल होंगे, तो उनकी नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति नियुक्ति करेगा, ये ध्यान रखना है। आप कमेंट कर कर बताओ कि राजस्थान का राज्यपाल है कौन, राज्य के, हमारे राजस्थान राज्य के राज्यपाल कौन है, वो आपको कमेंट कर कर बताना है। उत्प्रेषण का शाब्दिक अर्थ क्या है? उत्प्रेषण का शाब्दिक अर्थ हमसे पूछना चाहता है। ये इसका अर्थ होता है कि प्रमाणित करने के लिए अथवा सूचित करने के लिए, प्रमाणित करने के लिए अथवा सूचित करने के लिए उत्प्रेषण का शाब्दिक अर्थ होता है साथियों। नेक्स्ट पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन हमारे देश के दोनों में से किसी भी सदन का सदस्य नहीं होता? हमारे देश में दो सदन हैं और उन दोनों सदनों का सदस्य नहीं होता है, तो कौन नहीं होता साथियों? राष्ट्रपति। राष्ट्रपति जो होते हैं ना, वो हमारे देश के जो दोनों सदन हैं उनके किस, उनमें से किसी भी एक के सदस्य नहीं होते हैं राष्ट्रपति। अगर वो पहले इस किसी भी सदन के सदस्य होते हैं, अगर राष्ट्रपति बनते हैं तो उसके बाद उनको उनका वो पद छोड़ना पड़ता है, ये भी ध्यान रखना आप यहाँ पर। नेक्स्ट चलते हैं, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राष्ट्रपति आपातकाल का प्रावधान है? किस अनुच्छेद के अंदर राष्ट्रपति आपातकाल का प्रावधान किया गया है साथियों? अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंदर। अनुच्छेद तीन सौ बावन के अंदर राष्ट्रपति आपातकाल का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट पे चलते हैं साथियों, भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है? भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों का उल्लेख भाग चार ए के अंदर। अभी हमने क्वेश्चन किया था ये, अभी अभी हम क्वेश्चन करके आए हैं कि भारतीय संविधान के किस भाग में हमें मौलिक अधिकारों का उल्लेख भाग चार ए में, मौलिक अधिकारों का वर्णन भाग चार ए के अंदर हमको मिलता है साथियों। नेक्स्ट पे चलते हैं, भारत में किसी राज्य का राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु क्या है? अब राज्यपाल बनते हैं तो उनकी न्यूनतम आयु कितनी होती है साथियों? राज्यपाल बनने के लिए न्यूनतम आयु जो आवश्यकता होती है वो भी 35 वर्ष होती है। कितनी होती है? 35 वर्ष न्यूनतम आयु होती है। और ये जो आयु लिखी गई है ना भारत के राज्य के राज्यपाल की, तो ये लिखी गई है अनुच्छेद अठावन, अनुच्छेद अठावन एक के अंदर। अनुच्छेद कौन सा ध्यान रखोगे? अठावन एक के अंदर ये लिखा गया है कि राज्य के राज्यपाल बनने के लिए जो न्यूनतम आयु है वो 35 वर्ष होनी चाहिए। आज का हमारा अंतिम क्वेश्चन रहने वाला है। मैं एक बार फिर से आपको कहना चाहूँगा, आप वीडियो बहुत कम शेयर करते हो, अपने साथियों के साथ इसे एक बार शेयर कर दीजिए। लाइक एंड कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएं। आप कमेंट करते हो उससे हम मोटिवेट होते हैं और एक बेहतर वीडियो बनाने का प्रयास करते हैं। तो वीडियो को एक बार शेयर कर दीजिए सभी सभी के साथी। निम्नलिखित में से क्या संघीय सरकार की एक विशेषता है? संघीय सरकार की एक विशेषता आपको यहाँ पर बतानी है। जो संघीय सरकार होती है वो राज्य सरकार, संघीय और राज्य सरकार के बीच शक्तियों का विभाजन करती है। संघीय सरकार क्या करती है कि जो संघीय सरकार, एक तो संघीय संघ के अंदर और एक राज्य के बीच क्या है शक्तियों का विभाजन कौन करता है, तो वो संघीय सरकार का कार्य होता है साथियों। आज के लिए इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट कर कर जरूर बताएं। धन्यवाद।